Hello guys, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कैसे आप किसी के मोबाइल नंबर का डाटा निकाल सकते हैं, यानी उसकी लोकेशन, उसका नाम, उसका CNIC Number और उसका Address और उसके नाम पर जो दूसरे नंबर है वो भी डिटेल आप हासिल कर सकते हैं। अगर आप भी जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप कंप्लीट देखते रहिए। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली दफ़ा विजिट कर रहे हैं तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकॉन को भी ज़रूर प्रेस कर लें ताकि आपको हमारी हर नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले हासिल हो सके। तो गाइस बात स्टार्ट करते हैं कैसे आप किसी के मोबाइल नंबर का डाटा निकाल सकते हैं। उसके लिए हमें जाना पड़ेगा अपने मोबाइल की स्क्रीन पर और वहां मैं आपको बताता हूं कैसे आप किसी के मोबाइल नंबर का डाटा एक से दो मिनट में निकाल सकते हैं।
जी तो फ्रेंड, हम अपने मोबाइल की स्क्रीन पर आ गए हैं और यहाँ पर आपको ये ऐप ओपन हो गई है। इस ऐप का आपको नाम वीडियो के एंड पर मिल जाएगा, तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। तो दोस्तों, आप जिस नंबर का बायोडाटा निकालना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर नंबर लिखना होगा, यानी यहाँ पर आपको सिफ़र के बगैर नंबर लिखना होगा। जो भी आप नंबर लिखते हैं, जैसे कि हमारे पाकिस्तान के जो नंबर हैं उनका टोटल जो काउंट काउंटिंग होती है वो ग्यारह होती है, लेकिन आपको यहाँ पर सिफ़र नहीं डालना। जो हमारा हर नंबर है, जो पाकिस्तान का हर नंबर होता है उसके शुरू पे एक होता है सिफ़र, तो आपको ज़ीरो नहीं लिखना, ज़ीरो के बगैर नंबर आपको नंबर लिखना है जो भी आगे आपका नंबर है। तो आप यहाँ पर नंबर भी लिख सकते हैं किसी किसी बंदे का बायोडाटा निकालने के लिए। अगर आपको उस बंदे का नंबर नहीं पता तो आप उस बंदे का CNIC Number जानते हैं तो आप उस बंदे का मोबाइल नंबर जान सकते हैं। अगर आपको उसका CNIC Number नहीं पता तो आप उसका मोबाइल नंबर यहाँ पर लिखें तो CNIC Number निकल आएगा। अगर आप उसका CNIC Number जानते हैं और मोबाइल नंबर नहीं जानते तो आप यहाँ पर CNIC Number लिखें तो आपको मोबाइल नंबर उसका मिल जाएगा। तो जैसा कि मैं एक बंदे का जानता हूँ नंबर, Phone Number, उसका मैं CNIC Number नहीं जानता, तो मैं उसकी लोकेशन भी नहीं जानता वो कहाँ का है, वो कहाँ का रहने वाला है। तो मैं यहाँ पर उसका लिखूँगा नंबर ज़ीरो के बगैर। जैसा कि फ्रेंड मैंने यहाँ पर एक नंबर लिख दिया है और यहाँ पर आपको जो नंबर का बायोडाटा निकालना है वो इस नंबर लिख के आपको सर्च की ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सर्च की ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने उस बंदे का सारा रिकॉर्ड निकल के आ जाएगा जिस बंदे के नाम वो सिम है। और इस बंदे का नाम है, जैसा कि यहाँ पर लिखा हुआ है नेम रहमत अली। इस बंदे का नाम रहमत अली है और इसका जो फर्स्ट Address है, पहला Address इसका है इस्लामपुरा वार्ड नंबर फोर कसूर चूनिया। और इसका दूसरा Address है इलाहाबाद कसूर, कसूर का रहने वाला बंदा है ये। और इसका सिटी का नेम है कसूर। इसका नंबर ये ये है, आपको जो नंबर आपने दर्ज किया था वही इसका नंबर आ गया। और इसका CNIC Number ये वाला हमें नीचे आ गया है, जो कि आप यहाँ पर उस वहाँ लिखते तो आप यहाँ पर CNIC Number लिखते तो आपको नंबर आ जाना था। तो यहाँ पर अगर आप Phone Number लिखते तो आपको CNIC Number जैसा कि मिल गया है। इसका अदर नंबर है जो आपने इस CNIC Number पर कोई और नंबर निकला हुआ है तो यहाँ पर आपको वो नंबर भी शो हो जाएगा। जैसा कि इस बंदे का नाम पर एक ही सिम है तो इसका एक ही नंबर आ रहा है। तो इस लंबे इस बंदे ने जो इस सिम को निकाला है उसकी डेट ये है 16 अक्टूबर 2009। इस बंदे ने 2009 में ये सिम को निकाला था। तो यहाँ पर अगर आप एक और बता, बात बताता चाहूँ दोस्तों, अगर आपकी सिम 2019 में जो निकली है आपकी, उसका बायोडाटा आप नहीं निकाल सकते 2020 और 2019 और 2018 के आखिर में, यानी कि 2018 के दूसरे और तीसरे माह के बाद जो आपकी सिम निकली है उसका बायोडाटा निकाल ही नहीं सकते। यहाँ पर जैसे कि इन वेबसाइट वालों ने लिखा हुआ है दो सिम डाटाबेस 2018 और सिम डाटाबेस 2017, इन ईयर्स के पिछले ईयर्स जो आप 2017 के पीछे ईयर जो गुजर चुके हैं, सिर्फ और सिर्फ आप उन्हीं नंबर का बायोडाटा निकाल सकते हैं। अगर आपको लाइव लुक मतलब लाइव लोकेशन इस नंबर की चाहिए और इसका जो मुख्तलिफ और बायोडाटा 2019 और 2020 का डाटा चाहिए तो आपको यहाँ पर इनके इन्होंने व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है, तो आप इनके व्हाट्सअप नंबर पे भी राब्ता कर सकते हैं। मुझे ये नहीं पता ये फ़ेक तरीका है या रियल है, मुझे नहीं पता ये आपको सही इन्फॉर्मेशन देंगे, तो आप यहाँ पर ट्राई भी कर सकते हैं। फ़िलहाल आप ए, मैं कहूँगा कि आप रहने ही दें ऐसे नंबर पर ट्राई करने के, क्योंकि इन्होंने अपना नंबर ओरिजिनल भी नहीं दिया हुआ, बहुत पता नहीं किस कंट्री का नंबर है। अगर आप ये पाकिस्तानी होते तो इन्होंने अपना रियल नंबर देना था। तो आप मैं कहूँगा कि आप इस नंबर पर राब्ता ना ही करिएगा। फ्रेंड, जैसा कि मैंने आपको कहा था कि मैं आपको वीडियो के आखिर में इस ऐप का नाम बताऊंगा, तो इस ऐप का नाम है Sim Owner Details। इस ऐप का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां पर आप इस ऐप को इजीली अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर सकेंगे। तो गाइस, इस ऐप को ओपन करके देख लेते हैं हम इसका कैसा इंटरफेस है। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर थ्री सर्वर आपको अवेलेबल हैं, जहाँ पर आप थ्री सर्वर के ज़रिए मोबाइल का डाटा निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर ऊपर लिखा भी हुआ है कि अगर एक सर्वर काम नहीं कर रहा तो बराए करम दूसरे पर कोशिश करें। तो आपको पहले पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर बराए करम नंबर सिफर के बगैर दर्ज करें, तो आपको डिसमिस करेंगे तो आपका वो वेबसाइट खोल जाएगी। जैसा कि मैंने आपको वीडियो के शुरू में करके दिखाया है, वही स्टेप आपको यहाँ पर करने हैं, तो आपका नंबर का डाटा निकल आएगा।
जी तो गाइस, अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। कोई और क्वेश्चन है तो आप नीचे कमेंट में कर सकते हैं। अभी तक आपने हमें सोशल मीडिया पर फॉलो नहीं किया तो नीचे दिए गए लिंक पर आप क्लिक करके तमाम सोशल मीडिया पर हमें फॉलो कर लें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकॉन को भी ज़रूर प्रेस कर लें। तो गाइज मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।